मैं साफ शब्दों में, स्पष्ट शब्दों में ये कह देना चाहता हूं कि चाहे कोई भी ठेकेदार हो, ध्यान से हमारी बात सुन ले। अगर हिमाचल प्रदेश के युवाओं को रोजगार में प्राथमिकता नहीं दी गई, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट, तो हिमाचल प्रदेश से आपको जाना पड़ेगा।
भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
साथियों, हिमाचल प्रदेश में रोजगार दिलवाना हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है, जिस पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज हम करने को तैयार नहीं है। कुछ दिन पहले मैं रामपुर क्षेत्र में गया था और वहां पे हमें जानकारी मिली कि जो लूरी सुन्नी प्रोजेक्ट लग रहा है, उसमें जो ठेकेदार है वो बाहर के प्रदेश के लोगों को प्राथमिकता दे रहे हैं। मैं साफ शब्दों में, स्पष्ट शब्दों में ये कह देना चाहता हूं कि चाहे कोई भी ठेकेदार हो, ध्यान से हमारी बात सुन ले। अगर हिमाचल प्रदेश के युवाओं को रोजगार में प्राथमिकता नहीं दी गई, चाहे डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट, तो हिमाचल प्रदेश से आपको जाना पड़ेगा। हम हिमाचल प्रदेश के युवाओं के भविष्य के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। हमारे अधिकारी आपसे बात करेंगे और सारी लिस्टें किस तरीके से कितना रोजगार डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, चाहे आपके गाड़ियों में, चाहे कैप्टिव क्रशर्स में, चाहे और संसाधनों से प्रदेश के युवाओं को दिया गया है, उसका पूरा लिस्ट और लेखा जोखा निकाला जाएगा। अगर बात अधिकारियों से वार्तालाप से बनती है, जो हम चाहते हैं कि बने, तो अच्छी बात है। अगर नहीं बनती है तो हम प्रदेश के युवाओं के लिए लड़ाई लड़ने के लिए और जमीन पर उतरने के लिए पीछे नहीं हटेंगे। मैं ये बात बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में जो है वो कंपनी के अधिकारियों को और ठेकेदारों को कह देना चाहता हूं। समय आपके पास है, कृपया करके आप कार्य करें, आपका स्वागत है, मगर प्रदेश के युवाओं को प्राथमिकता दे, वरना आप हिमाचल प्रदेश से जाने के लिए तैयार हो जाए। जय हिंद, जय हिमाचल।